तो आज की हमारी इस क्लास में हम बात करेंगे आपके साथ Pivot Table. जैसे कि आपने कल की क्लास में देखा कि हम किस तरह से पिवट को समराइज करते हैं, एनालाइज करते हैं एंड रिप्रेजेंट करते हैं। Pivot Table बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो अगर आप इसको सीख रहे हैं तो इसको आप पूरी प्रैक्टिस के साथ स्लोली हर एक टॉपिक को सीखते हुए समझते हुए करें, क्योंकि अगर इसमें थोड़ी भी प्रॉब्लम हुई, आपको थोड़ा भी इसमें किसी तरह की दिक्कत हुई तो क्या होगा, आपको पिवट समझ में नहीं आएगा। और जहां तक सर्वे कहता है कि हम अपने office का 80% रिपोर्ट पिवट से बना सकते हैं। तो चलिए सेशन को शुरू करते हैं आज हम। तो जैसे प्रीवियस की तरह जो हमारी data है हम उसी data को एक बार लेते हैं। तो हमने लास्ट क्लास में आपके साथ बात की थी Pivot Table की समराइजेशन। तो Pivot Table की समराइजेशन में हमने आपको समरी क्रिएट करना समझाया कि Pivot Table का समरी कैसे क्रिएट किया जाता है। अब Pivot Table की समरी में हम बात करेंगे कि किस तरीके से हम Pivot Table की समरी में कैलकुलेशन वगैरह चीज़ें कर सकते हैं। तो हम data को उठाते हैं, यहाँ से data को कॉपी किया और एक नई शीट पे पेस्ट कर दिया, यहाँ पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। अब हम इसको सिलेक्ट करते हैं और इस पे Pivot Table लगाते हैं। तो Pivot Table हमने यहाँ पे लगाया, हमने यहाँ से नेम वाइज हमने यहाँ पे क्वांटिटी रख लिया। तो सबसे पहले हम बात करेंगे सॉर्टिंग के बारे में कि हम किस तरह से Pivot Table के अंदर data को सॉर्ट कर सकते हैं। तो राइट क्लिक किया और यहाँ सॉर्ट का ऑप्शन दिख रहा है, आप यहाँ पे सॉर्ट पे क्लिक कीजिए तो सॉर्ट आपका ये आपका लेफ्ट टू राइट और left sorry smallest largest largest smallest top to bottom होता है और ये लेफ्ट टू राइट भी होता है। कैसे? जैसे मान लीजिए सिटी को मैंने कॉलम में रख दिया, अब मुझे इस कॉलम के अकॉर्डिंग सॉर्ट करना है तो मैं यहाँ से सॉर्ट A to Z और Z to A आसानी से कर सकता हूँ। मतलब कि अगर आपने किसी वैल्यू पे रखा है तो भी आप सॉर्ट कर सकते हैं, अगर आपने किसी आइटम पे रखा है तो भी आप सॉर्ट कर सकते हैं, और आपने किसी फील्ड पे रखा है तो उसके अकॉर्डिंग भी सॉर्ट की जा सकती है। ठीक है सर। तो सॉर्ट हम टॉप टू बॉटम और राइट टू लेफ्ट में अपने हिसाब से हम सॉर्ट करते हैं। तो इसी तरह पिवट के आगे के टॉपिक को हम कवर करेंगे।